नमस्कार मैं हूँ निलेश और आप देख रहे हैं समय यूपी नियूज किलिक.ड़ कॉम जैसा कि इस समय पूरे देश में करोना कॉल चल लहा है इस देश में अब तक करोना संकर्मिक की संख्या जो है पचास हजार से जादा हो गई है और अच्छी बात ये है कि 14,000 से जादा लगभक लोग ठीक भी हो गए है तीसरा लागडाउन है ये तीसरा लागडाउन का आज तीसरा दिन है और इस तीसरे लागडाउन के लोग जादा से जादा लागडाउन का पालन कर रहे हैं लोग पालन करते हुए भी लोग कहीं कहीं भूखे भी रह जाते हैं काम पे नहीं जा पा रहे हैं लोग अपनी जरूरत की चीजें नहीं खरीद पा रहे हैं लोग ऐसे में दरिया दिल दिखाते हुए इंसान हैं, इंसानियत दिखाते हुए एक लोग हैं जिंका नाम है राहूलियादो और अकलेश शिंग हें हम इस समय जी हां मौझुद है इस समय हम स्यूनगर कालोनी सहधत गंज में जो कि इस तरीके से यहां पे लोग काम कर रहे हैं लोगों तक, गरीब लोगों तक, मजदूरों तक भोजन पहुचा रहे हैं खाना पहुचा रहे हैं रासन पहुचा रहे हैं और लेंच पैकिट जो है लगातार 40 से 41 दिन आज हो गया है लगातार 400 से 500 पैकिट लोग पहुचा रहे हैं उन तक भोजन पहुच पा रहा है जो लोग ऐसे सच्छम नहीं है कि उनको भोजन मिल पा लोग काम करने जा पा रहे हैं कि नहीं जा पा रहे हैं जब काम नहीं जा पा रहे हैं करने के लिए तो पैसा नहीं आ रहा है पैसा नहीं आ रहा है तो लोग अपना परिवार नहीं पाल ले हैं जिस तरह दिखाया जाए कि पैकेट यहां पर पैक हो चुकी है तीन से चार से कैरेड हैं हमें लगता है चार से पांसो पैकेट इसमें पैकेट इसमें मौझूद है खाना इसमें बना हुआ है तो इसमें जिस तरीके से हम अभी आपको नाम हम बता है अकलेश शी और रहूल जी हैं और आए हम लोगों से जानते हैं कि कहां से ये मन में इनके आपको कहां से यह मन में कौन सा इसा बात आया कि हमको यह काम करना चाहिए सबसे पहले आपका धन्यमाद करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं जोड़ कर अपने घर में रहें और जैसा कि पूरा देश हमारा इस लागडाउन का पालन कर भी रहा है और लगातार हमारे करोना वेरियर्स हमारे पुलिश करमी हॉस्पिटल के नरसें डॉक्टर्स और हमारे इसस आर्मीd के जमान सरहेत पर अर जगा भी दैस की सुरक्षा कर रहे हैं हर तरीके से और अभी तक हम लोग हमारी टीम लागडाउन को लोगों तक को जागरुक भी कर रही है क्योंकि जागरुक भी हमारे देश की पब्लिक में हर जगा तो जागरुकता फैलाई उस तरीके से नहीं फैलाई जा सकती तो हम लोग घर घर जा करके जागरुक कर चुके हैं और लगाता इसको हम कर रहे हैं तो क्यूंकि अगर आप दोसरों की यह काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम है बहुत पुनिका काम आप कर रहे हैं जो लोग भूखे हैं गरीव हैं उन आप भोजन पहुचा रहें बहुत अच्छी बात है अच्छा क्या यह सिर्फ मजदूरों को लिए ही है या और भी वर्ग लोगों के लिए इसमें कोई एक ही मीनु को रोज परोशते हैं लगातार 40 दिनों से हम लोग अलग अलग मीनु को परोशते हैं और जैसे आपने कहा कि की हम किसको देते हैं हम कोई भी जात्य पात्त का यहां पे वट नहीं हैคुई भी आकर बहुजन ले सकता है जो भूखा और जरूरत्स मन्द हम कच्चा रासन बितनड कर रहे हैं पांच किलो चावल पांच किलो आटा एक किलो सरसो का तेल यानि कि जो भी आव सकता हैं सब्जी में आपका प्याज हो गया अरहर की दाल यह सारी चीजे हम लोगों के घर घर जा करके जहां से हमको फोन आता है जैसे आप मालेजे आप कही फोन करें कि यहां पे जरूरत है चारपरिवार हुखा है तो हम वहां पर जाते हैं नमस्ते टीम में बहुत अच्छी बात है इतने गहीं ज्यादा लोग और बड़े और हैं यह जितने भी लोग हैं आपके टीम के लोग आप को बुलाना पड़ता है या किसी को बुलाना नहीं पड़ता सारे लोग अपने काम के प्रति डेवोटेड हैं सेवा भाव से क्योंकि उनको लगता है कि अगर हमारा देश करोना जैसी महामारी से लड़ रहा है तो हम भी जो भी सहयोग इस देश में तनमंधन सबसे बड़ी च कि चार बजे तक बर लोगतकर सारे और देश समया ओंखी आयासारी कहीं 친 का और किया फिरे में या प्रति इनकों कि बिल्कुल आपने सभी फर्माया हम लोग पुलिस कर्मी को सहाधत गंचौकी रोड़ बेज और आपके प्रसासन में SDM साहब के माध्यम से 1000 लगभग पीस DM साहब के माध्यम से 500 पीस और बाकी गाउं में जा करके राइपुर में फतेपुर में आपका और और मिर्जापुर में कई गाउं में जा जा करके लोगों को मास्क का बितरण और सेनिटाइजर का बितरण किया गया रोड़ बेज पर बितरण किया गया और लगातार करने का इरादा है और हम इसा करते रहेंगे अगलेज जी आपसे कुस्चन है मारा कि जिस तरीके से आप ये समास सेवा कर रहे हैं जिस तरीके से भूखे लोगों को आप भोजन दे रहे हैं बड़ी अच्छी बात है कुछ लोग ऐसे भी होंगे जहां पे अभी उन तक जो है भोजन नहीं पहुंच पा रहा है उनके बार सरस्री निगास से देख लेते हैं कोई ऐसा नीडी आदमी मिल जाता है क्या उसको भोजन के जुरूत है या और किसी चीज की जो ते दवा है पानी है या कोई भी ऐसा चीज जो उसको नहीं मिल पा रहा है तो वहां हमारी एक होसिट रहती को कुछ डॉक्तरों से भी संपर क करते हैं जैसे अभी कुछ जगों पर हम लोग गए थे तो हम लोग दुड़ा के जूढ़ा कि एक जूgen की कि कुछ क्या हैं परिष्थ सांड़रो करना चाहते हैं इन परिष्थितिए में अपना हम टीम के माध्यम से customers आपने काम कर सकते हैं कि जिस तरीके जिस लायक है लोगों आ गे आ सकते क्या doctor सुनिल में आपको ईकनलिट सब्छादी मिले सब्सक्राइस करते हैं जो उनको अपना क is surgery और जरुस्छा गता लगातार बार बार यह खेरी की भीड कठाना करें जिस तरीके से उस्तों के अकेले में ही जो भी काम करना आप करी अच्छा आप लोग जाते होंगे तो परसासन के तरफ से आपको कहीं रोक इसा को रोकता है तो हम सोशल डिस्टेंसिंग का फालो तो जरूर करते हैं ठीके हो नहीं बताएं अब यहां तो म्लाक ब्रसिटूर करना थे हैं अब लूग जिसे जो लोग अभी कुछ लोगTrack London के लिए क्या कहना चाहिए यह क्या बूलना चाहिए आपका ये कोशन तो बहुत अच्छा है कि जादा से जादा हम क्या कर सकते हैं इसमें हमने सब जगा जितने भी पोश्ट आप हम डालते हैं या जितने लोगों को हम अपील करते हैं उसमें सब यही मेरता है कि आप सरानिय कदम एक जो मदद का है वो जरूर बढ़ा है ताकि कि एक परसन की मदद आपके मद्यम से हो सके तो पहली अपील यही रहते हैं कि आप जरूरी नहीं कि किसी भी छेत्र में आपके लोकलाइड एरिया में जो भी जानवर हैं जो भी पसुपक्शिय हैं या पर जो भी ऐसे नीडी परसन से ज़रूत मंद हैं जिनको इन सामानों की जुर्वत है तो आप कोसिस करके एक आदमी की मदद करें बाकि एक आदमी की मदद करते रहेंगे इस तरह से समाज में हर आदमी की लग-भग मदद को जा shorten की है कि अगर आदमी सिस्टम से काम करें तो कोई भूखा ने रहे पाएगा अपने पड़ोष का सहीयोग सपोर्ट करना चाहिए लोगों को अगर नहीं आगे उस अच्छा में जाने के लिए तुनको ले जाना चाहिए कुछिस करना चाहिए तभी ऐसा हो पाएगा लोगों के लिए इसे तो बहुत बहुत धन्यवाद आपके नमस्ते टीम काम करते हैं अपने चैनल के मादम से आप लोग बहुत ही एक सराहनिय कारे कर रहे हैं जो कि करना चाहिए हर लोगों को अगर हर बेक तेसा सोचे तो कोई हमें नहीं लगता कि भूखा रह पाएगा बहुत धन्यवाद